Hello viewers, welcome to my Fusion Masala Mix YouTube channel. Please like, comment and subscribe.
Hello viewers, आज हम बनाएंगे CHICKEN LOLLIPOP। ये एक बहुत ही मज़ेदार सा स्टार्टर है जो कि अक्सर हम रेस्टोरेंट वगैरह में जाते हैं तो ऑर्डर करते हैं। ये इसकी इंग्रेडिएंट लिस्ट है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने 10 पीस चिकन के थाइस लिए हुए हैं और आप देख सकते हैं ये जो दो तरफ एंड पे बोन्स है ये एक तरफ से बंद है और एक तरफ से इस तरीके का खुला हुआ है। तो जो बंद की तरफ का बोन है उसको हम पकड़ेंगे और पूरे फ्लेश को हम नीचे की तरफ क्रेप करेंगे। ये आप देख सकते हैं नाइफ़ की हेल्प से हमें इस तरीके से जो भी वीन्स वगैरह हैं उसे कट करना है और फ्लेश को नीचे की तरफ क्रेप कर लेना है। तो बिल्कुल इस तरीके से आप इसको कट करके पूरे फ्लेश को इकट्ठा कर लें नीचे की तरफ और आपको ये CHICKEN LOLLIPOP का शेप मिल जाएगा। तो हमने इसी तरीके से बाकी सारी पीसेस को बना लेना है। ये आप देख सकते हैं कैसा पीस फॉर्म हुआ है। हमने ये दूसरी पीस ली है और इसको भी हम इसी तरीके से पूरे फ्लेश को ध्यान से नाइफ़ की हेल्प से नीचे की तरफ कर लेंगे। जब हम मार्केट वगैरह में ख़रीदने जाते हैं तो हम जो है बनवा के लेते हैं शॉपकीपर से। अगर आप इस तरीके से करेंगे तो घर पे बहुत आसानी से ये बन सकती है। तो हमने इसी तरीके से सारी पीसेस को रेडी कर लिया है। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया सी शेप फॉर्म हुई है इसकी। तो हम इन सभी को एक बाउल में रख लेंगे और अब हम इसका पहला मैरिनेशन रेडी करेंगे, जिसके लिए मैंने एक लेमन लिया है, उसको स्क्वीज़ कर लेना है और जो भी इसकी सीड वगैरह है वो हम निकाल देंगे। और साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून सॉल्ट और इसे हम अच्छे से मिक्स करके रख देंगे। तो ये हमारा पहला मैरिनेशन है। इस, इसे हम इस तरीके से करके तकरीबन 1 से 2 घंटे के लिए रख देंगे। और ये जो मसाले हैं ये हम मैरिनेटेड चिकन के ऊपर डालेंगे। तो तकरीबन 2 घंटे हो गए हमारा चिकन मैरिनेट होके। अब हम इसमें जो हमने मसाले लिए हैं वो हम ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून गरम मसाला, 1 tablespoon ginger garlic paste, 1 teaspoon soya sauce, 1 teaspoon chilli sauce and साथ ही हम इसमें red Kashmiri, red chilli powder use करेंगे और इसे अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। हमें इसे इतने अच्छे से मिक्स करना है ताकि पूरा मसाला जो है अच्छे से सारे पीसेस में कोट हो जाए। तो ये देखिए ये पूरा हमारा अच्छे से मैरिनेशन रेडी हो गया है। और अब जो है हम इसका बैटर प्रिपेयर करेंगे। तो एक बाउल में मैंने 4 टेबलस्पून मैदा डाला है और बिल्कुल इसके हाफ में 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर डाला हुआ है और साथ में इसमें 1 teaspoon ginger garlic paste add किया है और 1 टीस्पून ये हमने सॉस लिया हुआ है, टोमेटो सॉस है ये। और साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे रेड, अ, फूड कलर, जो कि बिल्कुल थोड़ा सा हमने लिया है, ये ऑप्शनल है लेकिन इसे डालने से बहुत अच्छा सा कलर आता है। और अब हम इसे पानी डाल के एक अच्छा सा बैटर रेडी कर लेंगे इसका।
इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो नॉर्मल पकौड़ों जैसी होनी चाहिए। जैसे हम भजिया या पकौड़ा बनाते हैं तो उसकी जो कंसिस्टेंसी रहती है। तो हम इसे अच्छे से फेंट लेंगे तब तक जब तक इसके सारे लम्स नहीं निकल जाएँ। और हमने इसमें नमक नहीं ऐड किया था तो अभी हम इसमें हाफ़ टी स्पून नमक भी ऐड कर रहे हैं। तो बैटर और चिकन सब रेडी हो गया। अब हमने कढ़ाई ली है, उसमें हम ऑयल डालेंगे। ऑयल हमें इतना डालना है कि जब हम चिकन की पीसेस को डालें तो वो अच्छे से फ्राई हो सके। तो ये देखिए सारी CHICKEN LOLLIPOP की पीसेस रेडी हैं, साथ में हमारा बैटर भी रेडी है और अब हमारा तेल गर्म हो गया है, अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक पीस ली है, उसको इस तरीके से हमें पकड़ना है नीचे की तरफ करके और जो भी एक्सेस बैटर है उसे पोर कर देना है, पूरा ड्रॉप कर देना है बैटर में ही और बाद में हमें इसे हॉट ऑयल में एकदम ध्यान से जो है पीसेस को डाल देना है। तो हमने इसी तरीके से बाकी की पीसेस को भी डाल देना है। ये हम दो बैच में फ्राई करेंगे। पहले हमने पाँच पीसेस डाली है। आप इसे ओवर क्राउडेड नहीं करें। अगर फ्लेम बहुत तेज़ रखेंगे तो ये बाहर से जो है जल जाएँगे और अंदर से जो है ये कच्चे रहेंगे और बहुत स्लो करेंगे तो चिकन जो है बिल्कुल सख्त सा बनेगा। तो इसलिए आपको मीडियम टू हाई फ्लेम इसकी फ्लेम रखनी है। तो ये देखिए हमने दोनों तरफ इसे अच्छे से फ्राई कर लिया है। तकरीबन हमें आठ से दस मिनट लगे हुए और अब हम इसे निकाल लेंगे। तो हम इसे एक टिश्यू टाल में निकाल लेंगे और बिल्कुल इसी तरीके से हम हमारा जो दूसरा बैच है वो भी रेडी कर लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं कितनी आसानी से हमने घर पर ही चिकन की पीसेस को हमने इस तरीके से उसको लॉलीपॉप का शेप दिया और फिर हमने उसे इस तरीके से बना के बिल्कुल जैसे RESTAURANT में CHICKEN LOLLIPOP मिलता है, हमने बिल्कुल वैसा ही रेडी कर लिया है। तो जैसे कि आजकल के हालात चल रहे हैं, लॉकडाउन वगैरह है, तो बाहर का खाना हाइजीन भी नहीं है और इजीली अवेलेबल भी नहीं है, मिल भी नहीं पा रहा है। तो आप इस तरीके से अगर आपके घर में कोई फंक्शन है, कोई पार्टी, बर्थडे, एनिवर्सरी या कुछ भी कोई सेलिब्रेशन का मौका है तो आप इसे बिल्कुल इस तरीके से आप बना के उसे एंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए हमारे दोनों बैच रेडी हो गए हैं। अब इसको और एक अच्छा एडिशनल लुक देने के लिए हम इसके ऊपर इस तरीके से फॉइल लगा देंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन इसे लगाने से इसका लुक जो है बहुत अच्छा सा है। तो हमने यहाँ पर थोड़े से सैलड लिए हैं, उसके साथ इसको सर्व किया है और अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल कर रहे हैं। आप चाहें तो इसे शेज़वान चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, ये थोड़ा सा चाइनीज़ टच दे देगा इसको। तो ये देखिए कितने मज़ेदार से हमारे CHICKEN LOLLIPOP रेडी हो गए हैं, बिल्कुल जैसे RESTAURANT में मिलते हैं। तो आप भी बनाएँ इस मज़ेदार सी रेसिपी को और अपने व्यूज़ और कमेंट्स मेरे साथ ज़रूर शेयर करें।
अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो please click the like button and subscribe my channel. Don't forget to press the bell icon जिससे कि आपको मेरी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। जल्द मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।